अयोध्या रामजन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद पर सुप्रीम कोर्ट में आज मात्र तीन मिनट की सुनवाई हुई। चीफ जस्टिस की बेंच ने अब इस मामले की तारीख जनवरी 2019 तय की है। बता दें कि अयोध्या केस पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई तीन महीने के लिए टल गई है। चीफ जस्टिस ने साफ़ कर दिया है कि इस मामले पर जल्द कोई सुनवाई नहीं होगी, यानी देश चुनाव की दहलीज पर होगा और अयोध्या मामले पर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई का काम आगे बढ़ाएगा। चुनाव के लिए राजनीतिक दलों में गर्माहट पहले ही महसूस की जा रही है। 2019 चुनाव से पहले मोदी सरकार पर घर के अंदर से भी चौतरफा दबाव बनता जा रहा है कि वो राम मंदिर के निर्माण के लिए सदन में कानून लाए और अयोध्या में राम जन्मभूमि पर मंदिर निर्माण का रास्ता साफ़ करे।